जी हां, आज तबाही के 30 दिन गुजर गए हैं। ठीक एक महीने पहले केदारनाथ घाटी में सैलाब आया था और भयंकर तबाही मची थी। एक महीने बाद की तस्वीर कैसी है ये जानने के लिए ABP NEWS केदार घाटी पहुंचा है। हमारे संवाददाता मयूर परेख की रिपोर्ट में देखिए आज केदारनाथ धाम कैसा दिखता है।
एक महीने के बाद हम कर रहे हैं भगवान केदार के दर्शन। नंदी जी, बाहर शंकर की मूर्ति इस समय स्थापित की गई है। यह है वो जगह जहां पर कई सारे मृतदेह पड़े हुए थे। इस समय यहाँ पर कुछ भी नहीं है। अर्जुन भीम की तस्वीर दोनों ही तरफ ज्यों की त्यों। गणपति बापा की मूर्ति जो बिल्कुल बाहर है। मंदिर को, मंदिर के अंदर हम आ रहे हैं। नकुल और सहदेव की मूर्ति इस समय हम देख पा रहे हैं जो कि द्वार पर नमन करते हुए खड़ी है। और अब हम आ रहे हैं केदारनाथ मंदिर के भीतर। यह है केदारनाथ का मंदिर। केदारनाथ मंदिर के अंदर का यह दृश्य, दक्षिण द्वार, वाम द्वार, जिस द्वार की ओर से पानी मंदिर के अंदर आ चुका था। और हम इस समय यहाँ पे देख सकते हैं कि बहुत सारा मलबा अब भी यहाँ पर बना हुआ है, बरकरार है। इस समय अब हम मंदिर के गर्भगृह की ओर आगे बढ़ रहे हैं। भगवान शिव शंकर के तमाम आयुध यानी त्रिशूल, डमरू इस समय हमें यहाँ पर देखने को मिल रहे हैं। कपाट। अब हम गर्भगृह के भीतर आ रहे हैं। गर्भगृह के भीतर का दृश्य हम आपको दिखा रहे हैं। कम से कम पाँच से दस फीट जितना मलबा हमें इस समय यहाँ पर दिखाई दे रहा है। अब हम आगे बढ़ते हैं और पहुंचे हैं ठीक मंदिर के अंदर। इस समय हम देख सकते हैं कि यहाँ पर, अ, मंदिर के अंदर अभी भी मलबा जो है वो बना हुआ है। मैं इस मलबे की ओर आगे बढ़ रहा हूँ। ये थोड़ा सा कीचड़ जैसा दिख रहा है। और यहाँ पे भगवान केदारनाथ के लिंग के दर्शन इस समय हम कर रहे हैं। ऊपर का झूमर इस समय वही है। ये वो जगह है जहाँ पे सैलाब आया था, लेकिन यहाँ पर सिर्फ मलबा आ पाया, नहीं आ पाई तबाही, नहीं पहुंच पाई तबाही। भगवान केदारनाथ के दर्शन हम इस समय यहाँ पे, अ, देख सकते हैं। कुछ अगरबत्तियां हैं यहाँ पर, अ, यहाँ पर कुछ बिल पत्र, अ, चढ़ाए गए हैं। हम भी भगवान को नमन करेंगे। शिवलिंग के अलावा यहाँ पर इस समय कोई भी चीज़ मौजूद नहीं है। यहाँ पे हम मंदिर के अंदर तमाम चीज़ों का मुआयना लेंगे। ये देखिए, मंदिर के अंदर इस समय अंदर का जो पूरा इलाका है वो इसी समय हमें बिल्कुल ठीक-ठाक, अ, दिखाई दे रहा है। सीसीटीवी कैमरेज जो हैं वो लगे हुए हैं। अब हम मंदिर के बाहर की ओर आगे बढ़ेंगे। मंदिर के बाहर का दृश्य इस समय क्या, आइए हम फिर एक बार मंदिर के अंदर चलते हैं। यहाँ पर हमारे साथ कैप्टन साहब हैं जो कि हेलीकॉप्टर के माध्यम से लगातार यहाँ पर आते हैं। हम उनसे, अ, बात करें। भूपेंद्र सिंह जी, भूपेंद्र सिंह जी, यहाँ की अवस्था आप लगातार आ रहे हैं, जब जब वातावरण खुलता है आप यहाँ पे आते हैं, केदारनाथ जी के दर्शन करते हैं। बताइए यहाँ पे मंदिर के अंदर की परिस्थिति आप लगातार दिन ब दिन देख रहे हैं, क्या है?
पहले यहाँ पे जब शुरू में बहुत मलबा था और पहला जो कक्ष है उसके अंदर बड़ी मृत शव थे। अब बहुत कुछ साफ कर दिया गया। पहले अंदर चलने में भी बड़ी कठिनाई होती थी, अब तो बड़ी सफाई हो चुकी है बहुत पहले से। अ, समय के साथ आहिस्ता आहिस्ता करके यहाँ पे अब पूजा वगैरह सब कुछ सुव्यवस्था से सब कुछ शुरू हो जाएगी जी।
यहाँ पे हम एटमॉस्फेयर के बारे में बताइए, किस तेजी से बदलता है या केदारनाथ यहाँ पे?
केदारनाथ में ग्यारह हज़ार पाँच सौ की हाइट है और ठंड का मौसम रहता है यहाँ पे और अब मानसून चल रहा है तो मानसून में बारिश और बादल और कोहरा ये तीन चीज़ बहुत ही जल्दी से आते हैं और बहुत ही जल्दी से साफ़ हो जाती हैं। रात को तापमान शून्य से नीचे चला जाता है।
तो ये है केदारनाथ के मंदिर के भीतर का दृश्य। यहाँ पे हरक सिंह रावत जी मौजूद हैं। हरक सिंह जी, यहाँ पे आस्था का स्थल, ये वो जगह है जहाँ पे करोड़ों माथे रोज टेकने के लिए आते हैं। आज भी करोड़ों लोगों के भगवान हैं। आप कब तक, सरकार कब तक इसके दर्शन आम जनता तक करवा पाएगी?
देखिए, हमारी सरकार की पूरी कोशिश है कि हम हेलीकॉप्टर के बलबूते पर, जैसे भूपेंद्र सिंह जी ने कहा है कि जिस तरह यहाँ एक एक हफ्ते मौसम बंद रहता है, हेलीकॉप्टर की फ्लाइंग नहीं हो पाती है, हम हेलीकॉप्टर के बलबूते पर यहाँ यात्रा शुरू नहीं कर सकते हैं, लोगों को जान जोखिम में नहीं डाल सकते हैं। हमने पैदल मार्ग बनाने के लिए लगातार 300 हमारे मजदूर गौरीकुंड से लेकर केदारनाथ तक पैदल मार्ग बना रहे हैं। जैसे ही हमारा पैदल मार्ग बनकर तैयार हो जाएगा, हम बाबा के केदारनाथ के दर्शन के लिए और यहाँ की पूजा अर्चना करने की हमारी सरकार अनुमति दे देगी। हमारी सरकार की प्राथमिकता है, हम युद्ध स्तर पर हम भी चाहते हैं कि हमारी आस्था का केंद्र है भोलेनाथ। मुझे तो आज बहुत दुखी हूँ मैं इस बात को लेकर कि जब कपाट खुले थे, मैं इसी जगह बैठकर मैंने, माननीय मुख्यमंत्री यहाँ बैठे थे, हमने पूजा अर्चना की थी और यहाँ बैठकर हमने बाबा के दर्शन किए थे। लेकिन आज हमें दुख है कि बाबा जी का ये जो प्रकोप था, प्रकृति का ये जो प्रकोप था, आज उसने जो तबाही की है, हम पूरा उत्तराखंड उस तबाही से, हमारी सरकार उस तबाही से उबरने की कोशिश कर रही है। लेकिन पूरा हिंदुस्तान ने ऐसे दुख के समय में हमारे घावों पर नमक, हमारे घावों पर जो मरहम लगा है, उसी का नतीजा है कि हम इस दुख की घड़ी में हमारे प्रदेश की सरकार और हमारे प्रदेश की जनता उबरने की कोशिश कर रही है। और मैं भगवान मैं भगवान भोलेनाथ से मैं प्रार्थना कर रहा हूँ, हे बाबा हमको इतनी शक्ति दे कि हम तेरे दरबार में आज फिर ये लाखों करोड़ों श्रद्धालु फिर इस दरबार में आ सकें।
एक महीने के बाद
हम सबको इस उत्तराखंड वासियों को, देशवासियों को इतनी शक्ति दे। हमारी अटूट आस्था इस बाबा में है, पूरे देश की आस्था है और निश्चित रूप से हम सब लोग चाहते हैं कि फिर जनजीवन सामान्य हो। हम सब लोग घंटे घड़ियाल की आवाज़ें सुनाई दे।
हम यहाँ पे एक महीने के बाद की तस्वीर इस समय देख रहे हैं। बाबा केदारनाथ की तस्वीर एक महीने के बाद की हमने अभी देखी, आपको दर्शन करवाए। अब मैं आपको इस मंदिर के अंदर का वास्तु इस समय दिखवा दिखा रहा हूं। ये देखिए, भगवान केदारनाथ के मंदिर के बाहर जो यहाँ पे पुरानी प्राचीन लिखावट है वो ज्यों की त्यों है। यहाँ पर जो पुरानी हालांकि जो मूर्तियां थी उसको कहीं ना कहीं नुकसान हुआ है, इस तरह का हमें दिखाई दे रहा है। यहाँ पे एक गर्भगृह मंदिर का, का जो एक कोना है वो इस समय हमें दिखाई दे रहा है। आइए हम दूसरी तरफ चलते हैं। यहाँ पे हमें जो है इस समय वास्तु दिखाई दे रहा है। चीजें जो हैं वो पूरी तरह से बिखरी हुई दिखाई दे रही है। बीच की रेलिंग है, कम से कम पाँच से दस फीट जितना मलबा इस समय भी यहाँ पर हमें दिखाई दे रहा है। ये है वो कपाट जिस कपाट के ऊपर लगाई गई हैं घंटियां। और अब मंदिर के मुख्य वास्तु का हम दर्शन करेंगे जो कि प्रसाद के नाम से जाना जाता है। ये देखिए यहाँ पे मूर्ति इस समय ज्यों की त्यों इसी समय हमें दिखाई दे रही है। दूसरी मूर्ति यहाँ पे हमें इस समय दिखाई दे रही है। तमाम प्राचीन पांडवों की मूर्ति, गणपति बापा की मूर्ति एवं दूसरी मूर्तियां इस समय मंदिर के अंदर बिल्कुल मौजूद हैं। यह है शिवशंकर भोलेनाथ का त्रिशूल और उसके नीचे इस समय हमें एक मूर्ति जो है वो इस समय लक्ष्मी नारायण की, शंकर पार्वती की इस समय हमें यहाँ पर मूर्ति दिखाई दे रही है। अब हम एक द्वार से बाहर आ रहे हैं। ये द्वार के भीतर से पानी जो है वो भीतर आया था। हम उसी द्वार से इस समय अब बाहर की ओर आ रहे हैं और हम एक महीने के बाद की आपको तस्वीर दिखा रहे हैं मंदिर के भीतर से। इस सैलाब से क्या केदारनाथ मंदिर को पहुंची है हानि? हम देख सकते हैं इस समय इस मंदिर के ऊपर जो छत से ठीक नीचे एक आ, पत्थर की जो एक डिज़ाइन बनाई गई थी, इस समय हमें वहाँ पे एक पत्थर जो है वो पूरी तरह से बाहर आया हुआ इस समय यहाँ पे दिखाई दे रहा है। क्या ये सैलाब की वजह से बाहर आया है या फिर आ, ये उसके बाद बाहर आया है, ये कहना कठिन होगा। अब हम आ, देखते हैं मंदिर के पीछे की तरफ। ये देखिए, ये ठीक वो जगह है जहां से पानी का रिसाव मंदिर के अंदर हो रहा है और इसका कारण भी हम देख सकते हैं कि यहाँ पर आइए मैं मंदिर के और करीब चलता हूँ।
मंदिर के आसपास में हमें दिखाई दे रहा है कि कुछ क्रैक्स जो हैं वो इस समय यहाँ पे हैं, कुछ गहराई जो है वो एक हाथ जा सकता है उतनी गहराई यहाँ पर है। साथ ही इसके आगे यदि हम देखें तो जी हाँ, यहाँ पे निश्चित तौर पे कुछ ना कुछ यहाँ पे नुकसान हुआ हो, ऐसा फिलहाल हजारों साल पुराने मंदिर के पीछे हमें इस समय दिखाई दे रहा है। हालाँकि मंदिर का ऊपरी हिस्सा और दूसरे जो हिस्से हैं वो इस समय पूरी तरह से ठीक हों, ये दिखाई दे रहा है।
तो तबाही के 30 दिन बाद भी केदार घाटी में ज्यादा कुछ नहीं बदला है। अभी इसे अपने पहले के स्वरूप में आने में काफी वक्त लगेगा, शायद कई साल। ठीक एक महीने पहले केदारनाथ घाटी में सैलाब आया था और भयंकर तबाही मची थी। एक महीने बाद की तस्वीर कैसी है ये जानने के लिए ABP NEWS केदारनाथ घाटी पहुँचा है।
मैं इस समय केदारनाथ पहुँच चुका हूँ। ये रास्ता केदारनाथ की ओर अग्रसर होता है। फिलहाल इस जगह पर एक हेलीपैड बनाया गया है जहाँ से हेलीकॉप्टरों का आवागमन जारी है। ये पूरा दृश्य देखने से ही तुरंत समझ में आ जाता है कि कितनी बड़ी आपदा यहाँ पे हुई थी। ये देखिए मेरे पीछे इस समय आपको यहाँ पर एक पहाड़ पूरी तरह से टूटकर नीचे आया हुआ साफ दिख सकता है। यह है पूरा तहस नहस वो रखा केदार का इलाका और उसके बाजू में से जो एक नदी की धारा बह गई थी, जिसका नतीजा कि यहाँ पे एक नई धारा जो है वो पैदा हो गई है। इस समय यहाँ पर सन्नाटा है, कुछ जानवर पशु हमें इस समय यहाँ पर दिख रहे हैं। ठीक एक महीने के बाद ABP NEWS की टीम इस समय केदारनाथ में मौजूद है और मैं दिखाऊँगा आपको कि केदारनाथ में इस समय क्या परिस्थिति है, क्या माहौल है। ये देखिए, ये पूरा परिसर इस समय ऊपर से पानी के झरने जो हैं वो लगातार बहते हुए जा रहे हैं। यहाँ से पूरा का पूरा रूट जो है वो रूट इस समय बंद होता हुआ हमें दिख रहा है। ये देखिए एक छोटी सी सीढ़ी जो कि यहाँ से गुजर रही थी, इस समय वो सीढ़ी पूरी तरह से तहस नहस होकर खत्म हो गई है। ये है बाहर जाने का रास्ता जो इस समय अब तक रिस्टोर नहीं हो पाया है। यहाँ है वो पूरी बाजार और यहाँ है वो पूरे, पूरी धर्मशालाएँ और मठ जहाँ पर जहाँ पर साधु रहते थे, जहाँ पर यात्री रहते थे। यहाँ से ये रूट जो है वो सीधा नीचे की ओर जाता है और आगे हम देख रहे हैं इस समय कि वो रूट टूटा हुआ है। एक महीने के बाद की तस्वीर इस समय आप मेरे साथ देख रहे हैं। यहाँ पे एक बहुत बड़ा गहरा गड्ढा जो है वो इस समय बना हुआ है और हमें दिख रहा है कि गड्ढा इस समय बन चुका है। अब तक यहाँ पर क्या राहत और बचाव का काम हुआ है ये हम आगे जाकर देखेंगे।
तीस दिन मिले हैं प्रशासन को काम करने के लिए। का क्या काम किया है प्रशासन ने, क्या काम किया है सरकार ने? हमारे साथ उत्तराखंड सरकार के मंत्री हरक सिंह रावत मौजूद हैं, हम उनसे बात करते हैं। यहाँ पे हमने तस्वीर देखी है इस समय मंदिर तो इस समय साफ सुथरा दिख रहा है, लेकिन आसपास का जो इलाका है पूरी तरह से तहस नहस है। मंदिर का जो बाहरी इलाका है वो भी तहस नहस है, क्या कहेंगे?
देखिए, एक माह में पहली प्राथमिकता हमारी थी, जो लोग यहाँ जीवित थे उन सारे जीवित लोगों को हमने 18 तारीख से लेकर और 24 तारीख तक लगभग तीन हजार की संख्या इस केदारनाथ में जीवित लोगों की थी, उन सब लोगों को हमने यहाँ से जीवित नीचे गौरीकुंड तक और गुप्तकाशी तक उतारा है। उसके बाद नंबर दो हमारी प्राथमिकता थी, जितने भी शव यहाँ दिख रहे थे उनकी विधि विधान से हमने यहाँ केदारनाथ में अंत्येष्टि की है, हमारी सरकार ने उनकी अंत्येष्टि की है। दूसरी हमारी प्राथमिकता थी कि यहाँ के जो शव जर्जर और भवनों में दबे हैं, लेकिन उसके सामने हमारे सामने एक बहुत बड़ी चुनौती है कि लगातार यहाँ मौसम खराब हो रहा है। दो तारीख से मौसम खराब हो गया था और नौ ता, अठारह आठ तारीख को मौसम खुला है। आठ और नौ तारीख को हमारे जो चौहत्तर पुलिसकर्मी और जो हमारे नेशनल डिजास्टर रिलीफ फोर्स और आईटीबीपी के लोग यहाँ जवान फंसे थे, जो शवों का दाह संस्कार कर रहे थे, उनके सामने भी बहुत बड़ी चुनौती हमारे सामने थी। नौ तारीख को जब मौसम खुला हमने उनको शिफ्टिंग किया। उसके बाद फिर दोबारा लगातार मौसम बंद था और आज थोड़ी देर के लिए मौसम यहाँ खुला है और आज हम यहाँ आए हैं। लेकिन निश्चित रूप से हम जो गौरीकुंड से गौरीकुंड से केदारनाथ तक का जो पैदल मार्ग है, आज रामबाड़ा तक हमारी फोर्स यहाँ पहुँचा है। अब हमारी कोशिश है कि किसी तरह रामबाड़ा से आगे पैदल मार्ग बनाया जा सके और हमारे हम लोग यहाँ निश्चित रूप से पूजा अर्चना शुरू कर सकें। लेकिन हम पूजा अर्चना तभी शुरू करा पाएंगे जब जब हमारे गौरीकुंड से लेकर केदारनाथ तक हम पैदल मार्ग जब तक बन नहीं जाता है तब तक हम यहाँ पूजा करने की पूजा अर्चना करने की इजाज़त नहीं देंगे, क्योंकि मौसम खराब होता है, हेलीकॉप्टर के बलबूते पर हम यहाँ किसी को इजाज़त नहीं देंगे। लेकिन
अब ये बताइए कि अब तक हमें यहाँ पे इस समय शव नहीं दिखाई दे रहा है, कितनी दूरी तक आपने शवों का अंतिम संस्कार खत्म हो चुका है?
अब तक हम लगभग जंगल चट्टी, केदारनाथ में, गौरीकुंड में सभी शवों का दाह संस्कार कर चुके हैं। आज और कल हम रामबाड़ा में हमारी पुलिस फोर्स और हमारे अधिकारी कर्मचारी पहुंच गए हैं। उनका कल तक हम उनका दाह संस्कार कर चुके होंगे। जो विजुअल बॉडी थी उन सारी बॉडियों का हम लगभग 100 कुछ बॉडियां जिन जो हमको मिली हैं उन सब का हम दाह संस्कार कर चुके हैं। विधि विधान से हमने दाह संस्कार किया है और निश्चित रूप से अब हमारे नेशनल डिजास्टर रिलीफ फोर्स के लोग इन भवनों को काट कर जो बॉडियां अंदर दबी हैं उनको निकाल रहे हैं। कल भी हमने चार बॉडियां निकली हैं। इस तरह लगातार हमारे नेशनल डिजास्टर फोर्स के लोग, हमारे आईटीबीपी के लोग, हमारे उत्तराखंड सरकार की पुलिस लगातार इन भवनों में जो आप देख रहे हैं, लेकिन इन भवनों से बॉडियां निकालना इतना कठिन है क्योंकि अगर इन भवनों से नीचे से हम खुदान करते हैं तो पूरा भवन नीचे आ जा रहा है। इसलिए एक एक बिल्डिंग, एक एक काट कर, कटर से काट कर हम इन भवनों से बॉडी निकालने का काम कर रहे हैं।
कितना समय लगेगा?
देखिए देखिए आप खुद देख रहे हैं कि जब तक बहुत भारी मशीन यहाँ नहीं आती है, जेसीबी नहीं आता और जेसीबी अभी पैदल चल के आने की स्थिति नहीं है। ऐसी स्थिति में आप खुद महसूस कर रहे हैं मौसम जिस तरह खराब हो जाता है, यहाँ पाँच पाँच दिन, एक एक हफ्ता फ्लाइंग नहीं हो पाती है, हेलीकॉप्टर से भी नहीं आया जा सकता है। ऐसी स्थिति में आप खुद देख रहे हैं कि मौसम हमारे सामने एक बहुत बड़ी चुनौती है, लेकिन इसके बावजूद भी हमारी सरकार जो भी कर सकती थी हमारी सरकार ने करने की कोशिश की है।
सड़क कब तक बन जाएगी?
देखिए, पैदल मार्ग हम अगले, हमारी कोशिश है कि एक एग्जीक्यूटिव इंजीनियर और कुछ हमारे जेई और लगभग दो ढाई सौ हमारे पीडब्ल्यूडी के कर्मचारी लगातार गौरीकुंड से लेकर और केदारनाथ तक मार्ग खोलने की कोशिश कर रहे हैं और मुझे पूरी उम्मीद है कि अगले 10-15 दिन के अंदर हम पैदल मार्ग बना पाएंगे।
10 से 15 दिन के भीतर यहाँ आने का पैदल मार्ग तैयार होगा। लेकिन यहाँ पे इस समय हम बिल्कुल देख सकते हैं कि सीरत क्या है केदारनाथ की। आइए मैं आपको पूरी परिस्थिति यहाँ के इलाके की समझा दूं। यह है केदारनाथ का मंदिर। केदारनाथ के मंदिर के ठीक पीछे अब जहां पे आप देख रहे हैं उस जगह से सैलाब आया था, बड़े-बड़े पत्थर यहां पर आ गए, बह गया ये पूरा का पूरा इलाका। और आज हम यहां पर देख रहे हैं कि एक महीने के बाद यहां पे तमाम मलबा ज्यों का त्यों पड़ा हुआ है, तमाम इमारतें वैसी ही टूटी फूटी हुई दिखाई दे रही हैं। यहां पे कोई भी व्यक्ति इस समय मौजूद नहीं है। अगर यहाँ पर कोई व्यक्ति मौजूद है तो बस 2 या 3 लोग, उससे ज़्यादा लोग नहीं। यहाँ पे हम देख सकते हैं मलबा जो है वो अभी भी यहीं पर पड़ा हुआ है, अब तक ये मलबा यहाँ से नहीं हट पाया। और मंदिर का आंगन जो यहाँ से खुल रहा है, मंदिर का आंगन बिल्कुल ऐसे के जैसे के तैसा ही है। हमें इस समय यहाँ पर बहुत सारे कपड़े, बहुत सारी लकड़ियाँ बिखरी हुई देखने को मिल रही है।
तो ये था तबाही के 30 दिन बाद केदार घाटी का हाल।